जय माँ लक्ष्मी। नमस्कार दोस्तों, मैं साधना पांडे मार्गदर्शन पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, गुरुवार को कहा जाता है कि इस दिन पूजा पाठ करने से गुरुदेव बृहस्पति की कृपा होती है और भगवान विष्णु की कृपा होती है। एक बड़ा आसान सा सवाल आया था कि जब शुक्रवार को हम लोग माँ लक्ष्मी की पूजा करते हैं तो गुरुवार के दिन क्यों कहा जाता है माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए? तो प्रायः लोग जानते होंगे, कुछ लोगों के मन में जो है ये प्रश्न भी आता होगा। तो एक चीज़ बता दूं आपको कि माँ लक्ष्मी को शुक्रवार के दिन ही आराधना उनकी की जाती है, लेकिन गुरुवार के दिन जब आप उनकी आराधना करते हैं तो माँ लक्ष्मी भगवान विष्णु के साथ आती हैं। और शास्त्र कहता है कि जब माँ लक्ष्मी भगवान विष्णु के साथ आती हैं तो वो गरुड़ पे सवार होती है। और ध्यान दीजिएगा, गरुड़ पे सवार जब गरुड़ वाहिनी लक्ष्मी आती हैं तो उसका मतलब होता है स्थायी रूप से माँ लक्ष्मी आपके घर आना। और शुक्रवार को भी आप करते हैं तो माँ लक्ष्मी गरुड़ पे ही सवार होकर के आपके यहाँ आए और गरुड़ वाहिनी लक्ष्मी को ही शास्त्र श्रेष्ठ लक्ष्मी मानता है। लेकिन जब आप उलूक वाहिनी लक्ष्मी की आराधना करते हैं, वैसे तो कोई उलूक वाहिनी लक्ष्मी की आराधना करता नहीं है, लेकिन कुछ लोगों के यहाँ क्षणिक लक्ष्मी आती है, यानी कि कुछ समय के लिए आप देखेंगे कि बहुत पैसा रुपया, बहुत सारा वैभव है उनके यहाँ, और कुछ समय बाद वो वैभव समाप्त होने लगता है। तो ऐसी लक्ष्मी को उलूक वाहिनी यानी कि उल्लू पे सवार होकर आने वाली लक्ष्मी कही जाती है। तो बस इसीलिए शुक्रवार को तो की ही जाती है आराधना, लेकिन गुरुवार को पूरी आराधना की जाती है भगवान विष्णु के साथ कि माँ गरुड़ पे सवार होकर के हमारे घर आए। अब मैं बता दूं कि आज मैं पूजा पाठ की बात बिल्कुल भी नहीं करने वाली हूं। आज बस मैं ये बात करने वाली हूं कि गुरुवार के दिन देखा जाता है कि जो भी संपन्न परिवार है, यानी कि पीढ़ी दर पीढ़ी से जिनके यहाँ गरीबी कभी आई ही नहीं, उन संपन्न परिवारों ने एक नियम अपनाया हुआ। अब आपको लगेगा कि ये नियम मुझे कैसे पता है, तो देखिए शास्त्र तो जो बताता है वो बताता ही है, पर बहुत सारे लोग मिलते हैं जिनसे कि पता चलता है कि उन लोगों ने एक जो है अपना नियम बनाया हुआ है। बाकी पूजा पाठ की बात मैं आज नहीं कर रही हूँ क्योंकि सबकी अपनी अपनी श्रद्धा, अपनी क्षमता है कि वो कितना पूजा पाठ कर सकते हैं। तो उस नियम के बारे में जितना जो है मुझे जानकारी है और जितना मैंने लोगों से सुना है, बस ये जानकारी मैं आपको देना चाहती हूँ। और दूसरी चीज़ की हर जानकारी, हर कड़ी जो है वह शास्त्र के साथ मिली हुई है। तो यदि इस नियम को हर घर करना शुरू कर दे तो आधी समस्या जो है स्वयं समाप्त होने लगती है, क्योंकि इन समस्याओं से आपके जो गुरु ग्रह है वो मजबूत होते हैं। और शास्त्र का कहना मानिए तो ये कहता है कि गुरु ग्रह यदि मजबूत है तो बृहस्पति भगवान की कृपा, यानी कि बृहस्पति देव की कृपा तो मिलती ही है, पर भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की भी कृपा मिलती है। और ये भी कहा जाता है कि जिस जाते के ऊपर भगवान विष्णु की कृपा होती है, माँ लक्ष्मी स्वयं उसके यहाँ निवास करती हैं, क्योंकि माँ लक्ष्मी जो है वह विष्णु जी को बहुत ज़्यादा कहिए तो उनकी आराधना करती हैं, उनकी सेविका है और उनके बिना वो रह नहीं सकती हैं, तो उनको आना ही पड़ता है जिस साधक आराधक के घर भगवान विष्णु की पूजा होती है। अब नियम की बात कर लेते हैं कि कौन सा नियम है। तो देखिए, यदि आप गुरुवार का व्रत रखें तो बहुत अच्छा, नहीं रखते हैं तो कोई बात नहीं। मैं बताने वाली जो हूँ वो बड़ी आसान सी विधि है। केले का पेड़ आप गमले में लगा लें अपने यहाँ, केले का पेड़ जो है गमले में लगा लें, घर के पीछे साइड में रखें। बहुत सारे लोग पूछते हैं बालकनी में रखें या इधर उधर, तो देखिए इसका सही स्थान जो है वह घर के पीछे ही होना चाहिए। केला जो वास्तुशास्त्र के अनुसार यही बताया जाता है, तो रख लें। और गुरुवार के दिन बस कुछ न करें, थोड़ा सा हल्दी और थोड़ा सा चने की दाल मिला करके, आप व्रत नहीं रख रहे हैं, सुबह जैसे पूजा करते हैं तो इसको चढ़ा दें। चढ़ाने के बाद जो है केले का पेड़, देखिए वनस्पति में कहा गया है, वनस्पति बताया गया है कि उनमें जो है साक्षात उनकी पूजा करने से साक्षात जो है हमारे ग्रह मजबूत होते हैं और गुरुदेव की कृपा भी प्राप्त होती है। तो इसलिए वनस्पति पूजन का भी बहुत बड़ा महत्व है। जब वनस्पति पूजन का कि जैसे कि बरगद की पूजा बताई जाती है, पीपल की पूजा बताई जाती है, केले की पूजा बताई गई है, बेल की पूजा, ये वनस्पति पूजन के अंतर्गत, यानी कि सभी वृक्ष जो है उनमें अलग-अलग देवी देवता और ग्रहों से जोड़कर देखा जाता है। तो वैसे ही ये काम आप करना शुरू कीजिए क्योंकि ये काफ़ी चमत्कारी है। और दूसरी चीज़ कि आप इनको उपायों की तरह लीजिए ही नहीं। यदि आप ये उपाय जो है महीने, दो महीने, तीन महीने करते रहे तो जैसे ही आपके दिमाग में आएगा कि कल कौन सा दिन है, तुरंत आएगा कि हमें ये ये काम करना है, तो ये आपके जीवन का एक अंग बन जाएगा। और जब आपने इस तरह की दिनचर्या बना ली तो निश्चित रूप से आपकी परेशानियां जो आपको कोई अलग से उपाय गुरुदेव बृहस्पति को मजबूत करने के लिए करना ही पड़ेगा, करना ही नहीं पड़ेगा, क्योंकि आपने बहुत साधारण सा जो अपनी दिनचर्या है उसी में ये सारे नियम शामिल कर लिया। तो आप दूसरे नियम की बात करूं कि दूसरा क्या करना है आपको, तो देखिए सारे घरों में हमने देखा है कि एक उपाय ज़रूर होता है बृहस्पतिवार के दिन कि किसी न किसी रूप में भगवान विष्णु की आराधना होती है, माँ लक्ष्मी के साथ जो फोटो होती है उसमें। तो अब आप चाहे तो विष्णु सहस्त्र नाम पढ़ करके माँ लक्ष्मी और विष्णु जी की आराधना कर सकते हैं। कुछ नहीं कर सकते हैं तो चने की दाल, गुड़ और उसमें तुलसी पत्र डाल करके भगवान विष्णु को भोग लगाएं। जो भी हो सकता है, देखिए वो आपकी क्षमता है, मैं नहीं बता सकती हूँ कि आप कौन सा पाठ करेंगे, कौन सी पूजा करेंगे, लेकिन कुछ विशेष आराधना गुरुवार के दिन जरूर करना चाहिए यदि आप चाहते हैं कि आपके घर में लक्ष्मी की स्थायी कृपा रहे। अब अगला क्या करना है दोस्तों कि देखिए यदि आपको लग रहा है कि आप धन बहुत ज़्यादा कमाते हैं, हाथ में पैसे ही नहीं रुकते हैं, पैसा दिखता भी है घर में लेकिन किसी न किसी रूप में वो चला जाता है, तो गुरुवार के दिन विष्णु भगवान को केले का भोग लगाइए और इसे कुछ न कुछ जो है गरीब लोगों में दान कीजिए। यदि विष्णु मंदिर जाते हैं तो वहाँ दान कर दें, नहीं तो घर के आसपास कोई आता है या फिर घर आपके घर में ही कोई काम करने वाला है उसे भी दे सकते हैं। जिस भी तरीके से आप कोशिश करेंगे तो कोई ना कोई ज़रूर मिल जाएगा जिसको आप केले का दान करें। उससे भी ये ग्रह, गुरु ग्रह जो है वह मजबूत होता है और जीवन में आने वाली परेशानियां, धन संबंधी जो दिक्कतें हैं वो समाप्त होती हैं।
अब ये तो आप जानते ही होंगे कि कपड़े ना धोना, बाल ना धोना, ये सारी जानकारियाँ आपको ज़रूर पता होंगी। लेकिन एक चीज़ आपको और जानना है, देखिए प्रायः लोग जो है वह भुने हुए चने गुरुवार के दिन खा लेते हैं, लेकिन निश्चित रूप से इससे आपकी आर्थिक स्थिति कमज़ोर होती है। ये देखिए थोड़ी सी समझने वाली बात है। वहीं पे यदि आप चने की दाल खाते हैं, उसका कोई व्यंजन बना के खाते हैं तो वो आपके लिए शुभ होता है, लेकिन उसी चने को भून करके यदि आपने खाया तो वो आपकी आर्थिक स्थिति को डमाडोल कर देता है। तो गुरुवार के दिन इसे बिल्कुल ना खाएं, बल्कि शनिवार के दिन इसे खाना शुभ माना गया है। आज के दिन भोजन में कुछ न कुछ पीली वस्तुएं जरूर बनाएं। जैसा कि मैंने अभी आपको कहा कि इसे अपनी अपनी दिनचर्या के रूप में देखना शुरू करें। जैसे कि आपको याद आया कि कल गुरुवार है, तो वैसे ही आप अपने घर में एक नियम बना लें कि गुरुवार के दिन आप कढ़ी बनाएंगी, चने की दाल का हलवा बनाएंगी, चने की दाल की पूरी बनाएंगी, कुछ भी आप एक ऐसा भोजन जरूर बनाएंगी जो पीला हो और गुरु ग्रह को मजबूत करने में आपकी मदद करे। तो ऐसा एक आप नियम बना लें। दूसरी अगली चीज़ जो है वह गुरुवार के दिन आपको किसी को भी जो आपके घर जो है उधार के लिए, जैसे कि गुरुवार के दिन आप अपनी खरीदारी वगैरह करें तो उसमें आप पैसे दे रहे हैं, कोई समस्या नहीं, आप दीजिए। और कोई सामान लेकर के पैसे देना कोई समस्या नहीं, लेकिन जब आप उधार देते हैं किसी को तो पूरी कोशिश करें कि गुरुवार के दिन किसी को भी पैसे उधार ना दें। गुरुवार और शुक्रवार इन दो दिनों में उधार देने को मना किया गया, यानी कि ऐसे कहा गया है कि बिना किसी कार्य के आपको लक्ष्मी किसी को नहीं देनी है। तो ये ध्यान रखिए कि गुरुवार और शुक्रवार को आप किसी को पैसे उधार ना दें। तो बस ये छोटी सी जानकारी थी, लेकिन बहुत काम की जानकारी थी और इसे नियम भी आप कह सकते हैं, क्योंकि शुरू शुरू में जब आप इसे करेंगे तो ये आपके लिए थोड़ा सा भारी लग सकता है। दूसरी चीज़ कि जितने मैंने उपाय बताए उसमें से हो सकता है कि एक दो उपाय आप करने में सक्षम ना हो। जैसे कि आप बोल सकते हैं कि केले आप दान नहीं कर सकते क्योंकि आपको कोई नहीं मिलता, चलिए कोई बात नहीं, लेकिन मैंने इतने सारे उपाय बताए, इसमें से तीन चार उपाय भी यदि आपने किया तो निश्चित रूप से आपको कुछ दिनों में देखने में मिलेगा कि आपकी आर्थिक स्थिति में पहले से ज़्यादा सुधार आ रहा है। और यदि आपने इसको अपने जीवन में पालन किया तो आप देखेंगे कि घर में जो है पीढ़ी दर पीढ़ी लक्ष्मी की कृपा जो है वह बढ़ती जाएगी, आपके जीवन में तरक्की और उन्नति के रास्ते खुलते जाएंगे। उम्मीद करती हूँ जानकारी आपको बहुत पसंद आएगी। मिलती हूँ इसी तरह की वीडियो के साथ। धन्यवाद।